कि हमको हमारी आने वाली नसलों के लिए मंदिर और मस्जिद के जगड़ों से उपर उठना चाहिए ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश के हर मंदिर के दौलत को अस्पतालों के हवाले खर दिया जाए ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश की हर मस्जिद को अस्पताल में तब दील खर दिया जाए ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश में कोई मंदिर तब तक नहीं उठेगा जब तक कि उसके साथ सो बिस्तर का स्पताल नहीं बनाया जाएगा इन्सानियत पर जो यह हमला हुआ है उसकी सूरत आज नहीं तो कल बदलेगी, बदलनी चाहिए, मैंने आज से पहले इस देश को इस तरीके से लाशों के ठीर में बदलते देते हुआ हम इतने असाहाय कभी नहीं थे एक डेश के तौर पर, इंसान के तौर पर, ये मुख्रसी के तौर पर, हम पूरी तरीके से निकम में ध्रश्ट और बरबर सावित हो चुए है हमें से हरेक आदमी अपनी नसरों में किरा हुआ है हम सब किसी अद्रिश्य शक्ति की मदद के उम्मीद में हैं ऐसा लगता है जैसे, यहाँ कोई सरकार नहीं है, यहाँ कोई प्रधान मंतरी नहीं है, यहाँ कोई विवस्था नहीं है, यहाँ कोई अफसर्साही नहीं है और सब को अपने अपने हाल पर छोड़ दिया गया है मैंने इससे पहले पिछले 40-45 साल में डॉक्टरों को बिलख बिलख कर रोते हुए नहीं दिखा है आप किसी भी डॉक्टर से बात कीजिए वो कहते हमको मेडिकल प्रोफेशन से चिड़ हो गई है हम इस दिन के लिए तो इस पेशे में नहीं है थे आपक्सिजन के बिना अपने पेशेंट को तड़क तड़क कर मरना डॉक्टरों की नीन दुड़ा दे रहा है और आप यकीन मानिये मुझे ऐसा लगता है कि आज से साल भर बाद हमारे डॉक्टर बहुत सारी मानसिक पीमारियों से लड़ रहे होंगे जो मौतें वो देख रहे हैं और जितने असहाय वो महसूस कर रहे हैं इसके बाद जिस ट्रॉमा में वो जाएंगे उसका अंदाजा हमको और आपको नहीं है इस देश को नर्क बना दिया गया इस देश को दोज़क बना दिया गया है और हम सब को इतना बेचारा बना कर छोड़ दिया गया है जैसे हमारी कोई अहमियत नहीं खेर वो वक्त शायद गुजर जाएगा और जब ये गुजरा हुबा वक्त हमारे सामने आएगा तो मुझे नहीं मालूम मैं रहूंगा नहीं रहूंगा मुझे नहीं मालूम डॉक्टर मनीश रहेंगे नहीं रहेंगे डॉक्टर सोनू रहेंगे नहीं रहेंगे लेकिन जो लोग भी रहेंगे वो सोचेंगे कि इस तुनिया को और बैतर होना चाहिए वो सोचेंगे कि हमको हमारी आने वाली नसलों के लिए मंदिर और मस्चिद के जगड़ों से उपर उठना चाहिए वो सोचेंगे और सोचना चाहिए किस देश को मंदिरों, मजारों, मिनारों की जरूरत नहीं है हमको सोचना चाहिए स्टेश को अच्छे हस्पतालों की जरूरत है स्टेश को अच्छे स्कूलों की जरूरत स्टेश को अच्छे मेडिकल कॉलेजेज की जरूरत है अच्छे डॉक्टर पेरा मेडिक स्टाफ की जरूरत है, दवाईयों की जरूरत है, बिस्थरों और वेंटिलेटर की जरूरत है ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश के हर मंदिर की दौलत को अस्पतालों के हवाले खर दिया जाए ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश की हर मस्जिद को अस्पताल में तब दील खर दिया जाए ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश में कोई मंदिल तब तक नहीं उठेगा जब तक कि उसके साथ सौ बिस्तर का स्पताल नहीं बनाया जाएगा उसके साथ कोई स्कूल अटैच नहीं होगा, हमको सोचना पड़ेगा